राश्ट्री एक ग्राम मीर्ड स्वास्थि मिशन किसी भी देश के विकास का आधार उस देश के सेहत मंद नागरिकों पर निर्भर करता है स्वस्थ नागरिक ही किसी देश के विकास की कुझी है सेतल राश्ट्री आय की दुरश्टी से विश्व की सबसे बड़ी अर्थ विवस्थाओं में से भारत एक है लेकिन जब बात स्वास्थिव सेवाओं की आती है तो हम वो तस्वीर देखते हैं जो दुरभाग्य से बहुत अच्छी नहीं है बता दे कि हमारा देश विश्वस्तर पर लोगों को उत्तम उप्चार च्रदान करता है बावजूद इसके हमारा चिकित्सा क्षेत्र कई तरह की चुनोतियों का सामना भी कर रहा है भारत के ग्रामीर क्षेत्र तो विशेश कर कई गमधीर चुनोतियों का सामना कर रहे हैं जैसे आबादी के अनुपात में अस्पतालों और जॉक्टरों की कमी सरकारी अस्पतालों में स्वास्ते सुविधाओं, आधार भूद सनरचनाओं, दवाईयों, कुष्टल गा प्रशिक्षित नर्सिंग स्टाफ एवं अन्य सुविधाओं का अभाव आदी इनी बातों को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार थ्वारा ग्राममीर स्वास्ते मिशन की शुरूआत की गई इस मिशन से भारत के ग्राममीर क्शेतर चिकित्सा के क्शेतर में आत्म निर्भर हो रहे हैं विशेशतर पर ग्राममीर महिलाओं और बच्चों तक प्रात्मिक स्वास्ते सेवाएं पहुचाने में इस अभियान का एहम योगदान है आज इस मिशन के तहत ग्राममीर क्शेतरों को कही तरह के लाब हो रहे हैं जैसे मात्रत्व मृत्युदर एवं शिशु मृत्युदर के आंकडों में कमी आ रही है मलेरिया वजेंगु जैसी बीमारियों में कमी आ रही है लोग मक्खी मच्चा से होने वाली बीमारियों के प्रती सचेत हो रहे हैं थानिये बीमारियों में कमी आ रही है संचारी वगेर संचारी रोगों के रोगताम एवं नियंतरण में मदद मिल रही है महिराओं एवं बच्चों को स्वास्त सेवाएं मिल रही है मिशन द्वारा स्वस्त जीवन शैली को बढ़ावा मिल रहा है कमजोर इवं वंचित समाज तक चिकित्सा सेवाएं पहुँच रही है चिकित्सा के मामने में पंचायती राज संस्थान आत्मि निर्भर हो रहे है राश्ट्रिय ग्रामेर स्वास्ते विशन की तहत प्रतिय गाउं के लिए एक प्रिशिक्षत महिला सामुदायक स्वास्ते कारेकर्टा भी उपलब्द कराई गई है इन कारेकर्टाओं को लोग आम तोर पर आशा कारेकर्टा बोल कर संबोधित करते हैं बता दें कि आशा कारेकर्टाओं को गाउं से ही चुना जाता है इसलिए अपनी जिम्मिदारियों के प्रती वो उत्तरगाई होती है कुरोना संक्रमर के मुश्किल दौर में भी इस योजदा ने देश के ग्रामीर क्षेत्रों को बड़ा सहारा दिया है अपने गाउं की परिशानियों के बारे में आशा कारेकर्टाओं को अच्छी समझ होती है जैसे किसका घर कहां है, कौन से घर में कौन बीमार है, कौन सा अस्पताल गाउं से पास पड़ेगा आदि राष्ट्रिय ग्रामीर स्वास्थमिशन के तहट आशा कारेकरताएं, गाउं और सहाय क नर्स दाई के बीच एक कड़ी की तरह काम करती है राश्ट्री एक ग्रामीर स्वास्ते मिशन के तहत इंद्रधनुष योजना से भारत में वैक्सिनेशन कारिक्रम को अधिक मजबूती मिली है इसके तहत तेज गती से सभी बच्चों और गर्गवती महिलाओं को वैक्सीन दी जा रही है ग्रामीर क्षेत्रों में अक्सर दो साल तक के बच्चों और गर्गवती महिलाओं को उचित उपचार नहीं मिल पाता है इस योजना के तहत उनका वाक्सेनेशन सुनिश्चित की आ जा रहा है प्राप्त आंकलों के मुताबिक पहले पून टीका करन कवरिज में व्रधी एक प्रतीशत प्रती वर्ष थी लेकिन मिशन इंद्रधनुष के पहले दो चरणों में ही ये बढ़कर 6.7 प्रतीशत प्रती वर्ष हो गई है वही राष्ट्री स्वास्ते मिशन के तहट बाहल स्वास्ते कारित्रम भी चलाया जा रहा है हमारे देश में पोश्चन संबंधी विभिनित कमियों की वजह से विद्याले जाने से पूर्व अवस्था में ही बड़ी संख्या में बच्चे विभिनित प्रतार की वीमारियों से ग्रस्त हो जाते हैं अधिकतर बच्चों में विकासात्मक अवरोग से संबंधित वीमारियां पाई जाती हैं समय रहते अगर इन रोगों पर काबू नहीं पाया गया तो ये स्थाई विकलांगता का रूप भी धारण कर सकती हैं बच्चों में होने वाले कुछ रोगों को लोग बहुत ही आम मानते हैं जैसे दात, आँख, दस्त और श्वसं से संबंधित रोग लेकिन विशेशक के बताते हैं कि इन रोगों को भी अंदेखा नहीं करना चाहिए राष्ट्रिय बाल स्वास्तेकारिक्रम के तहट बच्चों को जाच और उपचार की सभी सेवाएं दी जा रही हैं इन योजनाओं के तहट नवजार चिशूओं को सारवजनिक स्वास्ते केंद्रों में जाच के लिए सुविधाय मिल रही हैं वहीं जन्म से लेकर छे सप्ताह तक के बच्चों को आशाकारिकरताओं द्वारा घर में ही जाच की सुविधाय मिल रही हैं छे सप्ताह से छे वर्ष तक के बच्चों को समर्पित मोबाईल स्वास्ते टीमों द्वारा आंगनवाडी केंद्र पर जाच की सुविधाय मिल रही हैं वहीं छे वर्ष से अधिक के बच्चों को समर्पित मोबाइल स्वास्त टीमों द्वारा सरकारी अस्पतालों में जाच की सुवधा मिल रही है राश्ट्रिय ग्राम मेर स्वास्त मिशन आया, सेहत का नया सवेरा लाया